दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको ब्लोग पे ट्रैफिक लाने की एक ऐसी strategy के बारे मैं बताने वाला हूँ अगर आपने उसे follow कर लिया तो आपके ब्लोग पे Google से unlimited organic traffic आने लग जाएगा और अगर आपके ब्लोग पे advertisement लगी होंगी या फिर आपने affiliate link लगाये होंगे तो आप आसानी से महीने के 40-50,000 रुपे घर वेठे कमा सकते हो तो यह strategy बहुत ही ज्यादा simple है लेकिन इसको आपको बहुत ध्यान से समझना पड़ेगा क्योंकि इसमें सिरफ 3 ही points हैं अगर आपने इन 3 points को अच्छे से समझ लिया तो आप जितना चाहे उतना पैसा ब्लोग से कमा सकते हो और ब्लोग पे free में traffic ला सकते हो लेकिन strategy को बताने से पहले मैं आपको एक rule बताना चाहूंगा जो कि आपको follow करना पड़ेगा यह strategy ऐसी नहीं है कि आपने आज सीखी implement कर ली कल result मिल गया इसके लिए आपको minimum 30 days अपने ब्लोग पे strategy को follow करना पड़ेगा और इसक अब यह जो target keyword है कैसे find करना है वो मैं आपको practically बताऊंगा लेकिन इससे पहले target keyword कैसे find करना है उसके दो rule बताना चाहूंगा कि कैसा find करना है सबसे पहला जो rule है हमारा targeted keyword है वो long tail keyword होना चाहिए long tail का मतलब होता है जो हम keyword select करेंगे उसमें 4 या 5 words होने चाहिए दूसरा जो rule ह वो यह है कि जो आप target keyword find कर रहे हो उसमें महीने के कम से कम 500-600 searches होने चाहिए कि लोग Google में उसे लिखके 500-600 लोग search करते हो तो उसमे 500-600 का traffic होना चाहिए इससे ज़्यादा हो तो भी चलेगा लेकिन minimum 500-600 होना चाहिए तो चलिए practically आपको बताता हूं कैसे target keyword को find करना है तो द पर आपको बताना चाहता हूं यह totally free tool है इसके लिए आपको कुछ pay करने की जरूवत नहीं है totally free में आप यहां से keyword research कर सकते हो जैसा कि यहां पर लिखा है free keyword research tool आपको क्या करना है जिस भी topic के ऊपर blog post लिखना चाहते हो उसी से related हम यहाँ पर target keyword find करेंगे तो हम example ले लेते है कि हम यहाँ पर लिख रहे हैं earn money online तो मैं यहाँ पर just लिखता हूँ कि मुझे earn money online के ऊपर एक post लिखना है तो उससे related मुझे target keyword find करना है मुझे यहाँ पर लिखना है I am not a robot पे click करना है click करने के बाद यहाँ पर search का button मिलेगा इस पर click कर देना है और कुछ seconds wait करना है यहाँ पर बहुत सारे keyword यह आपको free में suggest कर देगा उसमें से कौन सा हमें choose करना है वो मैं आपको बताता हूँ तो यहाँ पर हम थोड़ा सा नीचे scroll करेंगे नीचे scroll करने के बाद यहाँ पर देखिए मैंने जैसा कि आपको बोला था हमें ऐसा keyword चुनना है जो long tail keyword हो और कम से कम 400 से 500 पर सर्चीज होने चाहिए तो हम क्या करते हैं हम थोड़ा सा नीचे आते हैं और देखते हैं यहाँ पर तो यहाँ पर मैं आपको दिखाना चाहूंगा एक यह keyword है earn money online by playing games without investment इस पर 1000 सर्चीज है और यह देखिए long tail keyword है 1,2,3,4,5,6,7,8 काफी अच्छा long tail keyword है जिस पर 8 words ह और monthly searches इस पर है 1,000 या तो हम इसको भी ले सकते हैं इसके अलावा अगर आपको और भी कोई मिलता है आप वो भी देख सकते हो जैसे कि एक यह वाला keyword है earn money online data entry यह भी क्या है यह भी यहाँ पर एक long tail keyword है जिस पर 1600 सर्चीज है तो मैं क्या गरता हूं मुझे यह थोड़ा सही लग रहा है long tail keyword है इस पर 1000 searches भी है हमारे दोनो rules पूरे हो रहे है प्रॉपर हमें यहाँ पर एक ऐसा keyword मिला जो long tail keyword है प्लस monthly volume यहाँ पर 1000 है जैसा कि मैंने आपको भूला सा 500 से 600 minimum होना चाहिए उससे ज़्यादा होगा वो चलेगा अब हमें उससे ज़्यादा मिल रहा है तो हम इसको select कर लेते हैं तो guys हमने अपना पहला step complete कर लिया अब हमारे पास एक ऐसा keyword आ चुका है जिसको हम Google में rank करवाना चाते है मतलब कि इस keyword को जब भी कोई Google में देखेगा तो पहले page पर हमारी blog post आनी चाहिए हमें ऐसा keyword मिल चुका है अब हम बढ़ते हैं अपने second step की और second step को जो मैंने नाम दिया है वो है gateway अब हमें ऐसी websites find करनी है Google के जो पहले page पर आ रही है keyword से related जो की week हो week का मतलब कि उन्हें हम अपनी blog post से replace कर सके है अनी हम उनकी जगा ले सके आसानी से हम उनकी जगा rank कर जाए हमें ऐसी website को find करना है अब ये website कैसे find करनी है मैं आपको practically computer प पस mobile है laptop computer नहीं है उनको कैसे find करनी है मैं दोनों को ये तरीके बताने वाला हूँ तो practically आपको मैं बता देता हूं तो दोस्तों हमने ये keyword select किया था अब हमें क्या गरना है Google को open करने के बाद इस keyword को paste करना है और यहां पे हमें ये देखना है कि इस keyword पे कौन-कौन सी website पहले page पे rank कर रही है तो हमें उन में से कैसी website निकालनी है जिसका जो DAPA हो वो 30 से कम हो अब ये हम कैसे पता लगाएंगे DAPA किसका कितना है उसके लिए देखिए सबसे पहले मैं बताता हूं आपको वो उन लोगों के लिए जिनके पास laptop या computer है उनको क्या करना है आपको Google खोलना गूगल में यहाँ पे लिखना है मोजबार extension अभी जिनके बस mobile है उनके लिए भी आने वाला है तरीका कैसे आप DAPA को find कर सकते हैं तो यहाँ पे मोजबार के extension को search करना है जो कि Chrome के लिए बिल्कुल free में मिल जाता है आप देख सकते हैं 8 लाग से ज़्यादा लोगों ने इ refresh करता हूँ अगर यहाँ पे शो नहीं होता है तो आपको करना का यहाँ पे इस तरह से option मिलता है और मोज एक्स्टेंशन पर आपको क्लिक कर देना है जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको free account बनाना पड़ेगा तो आपको create account पे क्लिक करना है तो यहाँ पे लिख दिया हम अभी सीख रहे हैं उसके बाद agree किया robot वाले option पे क्लिक किया और create an account पे क्लिक कर देना है तो यहाँ पे हमारा जो एकाउंट है बन चुका है अब जो भी हमने email id दी थी हमें वहाँ पे उसे activate करना है तो हम अपनी Gmail id खोलेंगे इन्होंने हमारे पा अब यहाँ पे आप देख सकते हैं जैसे कि मैंने बोला 30 से कम होना चाहिए लेकिन यहाँ पे हमें एक ऐसी website मिली है जिसका यहाँ पे देखिए PA तो 34 है लेकिन DA इसका 13 है तो हम इस website को target कर सकते हैं कि इसकी जगा हम अपनी website को rank करवा है क्योंकि इसका जो PA काफी कम है और domain authority तो इसकी 13 है जो कि बहुत ज्यादा कम है आप आसानी से इसकी जगा अपने blog को rank करवा सकते हो अब बात आती है ऐसे लोगों की जो लोग यह बोलेंगे कि सर हमें कैसे पता लगेगा इस website का DAPA इतना है क्योंकि हमारे पास तो mobile है तो उनको क्या करना है उनको copy करना है यहा लिके करके यहाँ पर इन websites को check करना पड़ेगा आप यहाँ पर 10 URL एक साथ डाल सकते हो तो आपको करना क्या है बेसिकली जो भी हमने यहाँ पर keyword search किया है कापी सारी sites है जिनके पास laptop और mobile है उनको इस extension की मदद से यहीं से दिख जाएगा लेकिन आपको एक-एक website के link को copy करन है और copy करने के बाद आपको इस इसको open करना है इस website को smallseotools.com domain authority check कर यहाँ पर उस link को paste करना है और check capability पर यहाँ पर check authority पर click करना है जैसे ही आप click करते हैं कुछी seconds में इस website की देखिए detail यहाँ पर आ गई डी ये इसका 13 है पी ए 34 है तो इसको rank करना काफी ज्यादा आसान है अपनी post को क्या process है वो मैं आपको next step में बताऊंगा अब देखिए हमने find कर ली एक ऐसी website जिसका PA काफी कम है जैसे की DA तो 30 है और PA 34 है तो हमने इसको choose कर लिया अब हमें next step क्या करना है वो मैं आपको बताता हूं तो guys अब हमारे पास जो second step है वो complete हो चुका है हमारे पास ए open कर लेना इसकी post को ध्यान से पढ़ना है कि इन्होंने कितने words की post लिखी हुई है कितनी images add करी हुई है और article कैसा लिखा हुई है तो आपको क्या करना है पूरा analyze करना इनके article को इनसे better article लिखना अगर इन्होंने 1000 word का लिखा है तो आप 1500 word का लिख दे 2000 word का लिख दे और जो quality इन्होंने provide की अपने article में उससे better quality आपको अपने article में provide करनी है और उसके बाद अपने blog post को publish कर देना तो इससे होगा गया थोड़े time में अब आपने देख लिए जो इस website का weak website थी इसका DAP एक कम था और आपने इनसे better article लिख दिया तो Google क्या करेगा इनकी जगा आपकी website को Google के पहले page पे rank करने लग जाएगा तो ये थी एक simple सी strategy जो की बहुत ही ज़्यादा powerful है अगर आप इस पे long time का काम करते हो अगर आपको इस strategy अच्छी लगी तो comment करके बताना blogging से online earning YouTube technology से जड़ा कोई भी doubt हो तो comment करना मैं आपके लिए video बना दूँगा इसी तरह की और videos के ल के लिए video में तब तक के लिए अपना ध्यान रखें बबाए